हेलो डियर स्टूदेंस वेलकम बैक तो माई यूट्यूब चैनल सो बटा आज यू नो कि टेस्स स्टार्ट होने जा रहे है तो 7 अक्टूबर से हम लोग टेस्स स्टार्ट करेंगे जाधा तर इस चैनल पर पंजाब ओड के स्टूदेंस हैं सो पंजाब ओड पे ही जाधा फोकस करेंगे अगर बाइचांस कोई बच्चा बीच में सी बीएसी वाला जूट जाए तो वह भी कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं अदर्वाइस मैंने आपका भी बता दिया कि कि आपने कौन-कौन से टॉपिक करने हैं सो यूनिट 6 बटा ओप्तिक्स रे ओप्तिक से स्टार्ट करेंगे सेविंथ ऑक्टूबर को आपका टेस्ट है जिसमें आपने टॉपिक कौन से प्रप्योर करने हैं अज़ाओं से अड़ी नुमेरिकस लें के पंजाब बॉर्ड में डैरीवेशन के साथ साथ नुमेरिकल भी इंपोर्टेंट है तो डैरीवेशन सबसे पहले आपने डैरीवेशन पर जादा फूक्स करने CBSE वाले बच्चों ने derivation पे थोड़ा सा कम focus करना है और जो conceptual based questions है ठीक है numerical based questions है उन पे थोड़ा जादा focus करना है Similarly पंजाब ओड के अंदर mirror formulas थोड़े less important है important है लेकिन less important है CBSE के अंदर आज तक कभी mirror formula की derivation as such नहीं आई So CBSE वाले बच्चे थोड़ा सा neglect कर सकते हैं लेकिन एक suggestion है क्योंकि regular test start करने जारे तो regular test में आपने एक चीज का ध्यान रखना है जो भी चीज important है unimportant है बिल्कुल भी कभी नहीं आई आपने हर एक चीज को बहुत अच्छे से prepare करना है अच्छे से पढ़ लो एक बार exam के आगे या exam के 10-15 days पहले आपको जितना पढ़ना है आप लोग उतना पढ़ सकते हो हाना तो 9th को 8th को हम लोग problem discuss कर लेंगे आपका test discuss कर लेंगे जो भी आपकी problems होगी 10th को आपने total internal reflection and its application करनी है optical fiber करना है and पिटा total internal reflection is most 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 important पंजाब बोड पंजाब बोड में बहुत ज़्यादा important है CBSE में total internal reflection की जो optical fiber की जो questions आएंगे घुमा फिर आके तो ये question भी important है next 11th को आपका होगा reflection at spherical surface इसके 6 cases है so test के पहले में आपको बता दूँगी कौन से इसमें topics करने है सफारिकल mirror वाले so अपने 6 topics का test देना है जो पंजाब बोड के student है वो numerical almost skip कर सकते हैं इस topic के क्योंकि topic ही ज़्यादा important है CBSE वाले दोनों चीज़ों पे ही focus करेंगे 14th को आपका reflection by lens, lenses और thin formula का test होगा मतलब simple lens formula ही है convex lens और concave lens तीन derivations है और इसके numerical है similarly CBSE ने भी same करना है next is lens maker formula पिटा lens maker formula is most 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 important topic मान के चलो कि पंजाब बोड में 90% chances हैं कि lens maker formula आएगा ही आएगा तो आप लोगों ने बहुत अच्छी से prepare करना है diagram बहुत अच्छी से बनानी सीखनी है similarly CBSE में important है तो आप लोगों ने topic करना है 18 को आएगा छोटे छोटे topics है 18 वाले power of lens, combination of lens, lens in contact, combination of lens तो मतलब power of lens का question एक दो number का बन सकते है बाकी question कहीं MCQs में आ सकते है direct question थोड़ा difficult है 21st को reflection through prism करना है तो reflection through prism is a most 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 important topic Punjab board में बहुत प्रिजम का direct 3 marks का question या direct 5 marks का question बन सकता है next आजाओ simple microscope and compound microscope अब बेटा optical instrument start हो गई, optical instrument optics 3 parts में divide किया हुआ है number one blue color का highlight किया हुआ है, ray optics उसके बाद आ जाएगा optical instrument, optical instrument तक आपका 5 marks का एक question आएगा ही आएगा इसका मतलब lens maker formula हो गया, prism हो गया, compound microscope हो गया और telescope इन चार question तो ऐसी questions है जो मतलब बहुत अच्छे से prepare कर लो, 5 marks की question आने के chances बहुत जादा रहते हैं ठीक है, और CBSE के अंदर बेटा compound microscope और simple microscope article भी important है लेकिन numerical जादा important है पंजाब बोड वाले बच्चों ने भी compound microscope के numerical अच्छे से करने है 25th को आप लोग करोगे telescope, तो telescope जो है इसके numerical थोड़े less important है पंजाब बोड में तो आप लोगों ने derivation पे जादा focus करना है, लेकिन CBSE में numerical जादा important है telescope के तो आपने अपनी board के accordingly prepare करना है, clear हो गया जी, next आजाओ wave optics so wave optics के questions similarly जो topics given है वो अपने prepare करने है और कहीं पे भी slivers में आपको कोई भी doubt हो तो आप लोग पूछ सकते हो, जैसे 30th को यंग्स double slit experiment है, अब पंजाब बोड के बच्चों ने यह question यंग्स double slit experiment जो fringe विर्थ वाला article है, this is the most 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 important question, मान के चलो कि 99% chances है कि यह question आएगा ही आएगा, यह तो हाइगन प्रिंसिपल से आएगा, यंग्स modelers में से आएगा, यह diffraction का question 5 marks का आएगा न, तो यंग्स modelers वाला question बहुत जादा important है, दूसरी तरह, CBSE में देखोगे तो derivation उन्होंने delete ही करती, no derivation, find expression only, इसका मतलब final result, final expression ही आपने करना है, no derivation, final expressions ही करने ही आपने, मतलब formula based आपको numerical आ सकते हैं, questions पूछे जा सकते हैं, लेकिन आपने जो derivation है वो prepare नहीं करनी, CBSE ने, अब पंजाब बोड का 1st November को अपका test होगा, coherent sources क्या है, in coherent sources है, वाला definition है, उसके बाए defraction वाला एक पूरा full-fledged article है, तो यह article भी important है, मान के चलो कि 50% chances रहते हैं, 40-50% कि यह वाला article 5 marks में आ जाए, 3 marks में कभी भी diffraction नहीं पूछते हैं, इसका numerical आपने कोई नहीं करना, पंजाब बोड ने, CBSE के अंदर, diffraction का जो question है, इसकी derivation as such नहीं आएगे, लेकिन इसकी जो numerical है, इसका जो graph है, पंजाब बोड में graph नहीं आएगा, CBSE में graph based question पूछेंगे, ठीक है, सो जैसे जैसे एक एक दिन आगे मैंने free रखा हुआ है, तो I will try कि मैं आपको बता दूँ कि कैसे कैसे questions आपके आ सकती हैं, ठीक है, last question है, polarization uses of plain polarized light और polyrider, पंजाब बोड में ये topic करने हैं, और CBSE ने तो बिलकुल नहीं करने हैं, क्योंकि deleted topics है, clear हो 4th November तक आपको अपनी test clear हो गई होंगे, कैसे test होंगे, सो आपने क्या करना है, test आपका होगा, timing जो रहेगी, आपकी 4 to 5 रहेगी, ठीक है, सो 4 से लेके 5 तक मैं आपको test upload कर दिया करूँगी, after that मतला timing रोज आपको बता दिया करूँगी, कि इतने बज़े तक आपने मुझे टेलिग्राम चैनल पे जो test है, वो submit करना है, तो टेलिग्राम आप आप लोग डाउनलोड कर लीजिए, और physics with rimble man चैनल को join कर लीजिए, आप रोज अपना test चेक करवा सकते हैं, गलतिया निकलवा सकते हैं, और अपनी आप में improvement लेकिया सकते हैं, ठीक है जी, so all the very best for your exams, अ रूट आपर में से एक बन के बाहर निकलेंगे, thank you so much